तो आव साथ सिम्ल जी अगला स्वाल जड़ा है, ओ फेर गुर्बानी दे शब्दा बारे है, के विर शब्दा दी बंतर बारे सानु आजदा भी है, क्योंकि इसी देख देया है कि कई अखर जड़े ने, कदी पूरे अखरा ना लिखे ने, कदी पैर ची अखर पाया, जिवे क्योंकि नदा भी कोई परपस भी है, तो साड़े को जड़ा आज स्वाल आया, और स्वाल भी साहर जीट सेंगी ने पाया जड़े आप कोडिनेट करते ने तो सवाल उन अदा है पर सवाल खेर किसे दा वे आवे जवाब देना साथा फर्ज बन दा है वो पुछ देने भी ससा ररा मां थाले अंकर ते यहां ससे दे पैरवेच ररा ते मां सरम श्राम या जो भी ए अर्खर पैर टो जीट सेंगी विए जीट सेंगी जीट सेंगी आनल मुंट वाजो फीका खाल सावाई जीट साहर आरा ममा सर्म ये फार्षिदा सव्दै जी इस त्री लेंगा है नौए जी इसदा आर्थ है लज्जिया इजुदी हुंदा जी उचारन है स्रम ससेदे पैरदे जी बिंदी लाके नूँ उचारन कारना रारे दे उते ना जी अद्ग लाके ममा बुलना हरे स्रम बैसे जे लास्ट अखर नास्की अखर हो न गंगा होवे नियन्या होवे नाना होवे नन्ना होवे ममा होवे तहां जड़ी अद्ध कहेगी है उहो लगजी टिपी है बुली अद्ध के जांदी है इस करके इसे नूँ स्रम बोलना है गाई कर किरपा नानक गुण गावै राखो स्रम असाडी जीू ससे तो बाद में खलका जा बुसराम जा देके स्रम पाठ करना जी गाई अगे हैं मुंदा संतो स्रम प्रत्य वोली त्यांकी करां बपूट इसे ससे ते पार जी बिंदी भी लानी है तो खलका बुसराम भी देना रारे दो ते अद कला के फिर दा उचारन करना लेखन देविची टिपी आंदी है बोलन देविची आद का दिया जी जरत आ रखना जी ज्यो कई साफ़द हैं मैं फाल हे कम जो बहा लेह जेयां कर दो टिपी लागे ममा कम लेह थे आँ पर मोली जांदी है क्यों लाष्ट अखर नाच ये खरा ममा हैगा जो पाल लेह देविची लागे है नानना लेह दिग लेकर बोली है अद कर दो अद दो पर वे इसे तरह एकखर ह्जाएगा शाज़ारा शाज़ा, मम्म्मा, बढ़ारा शाज़ साज़ारा कठे बोलड़ने ने रारा जल्दी बोल देना भी बोलना भी वी नवी रहादि है। एनु भी अनु पड़ना है गाघुछ वी ही और दे देकिंगो नहीं पुलना अच्छानित आएगा श्रम, श्रम पावाया श्रम बिस्थारे, इंया डेरा को श्रम कर का ले, फोड़ जाये तिसका श्रम करे, कई कोट माया श्रम माहें, ये थे आर्फों देने मेनत तखलीप अधना अर्फों देने जी, जड़े श्रम अखर हैगा जी, एक गुरबानी दे बेचे सचा रारा ममा सर्म करके भी आया, अर्थो दा हैगा जी, उद्दम, मेंत, जड़े श्रम खंड की बानी रूप, इथे सचा रारा ममा लिया होया, इथे आपनू श्रम ही पड़ांगे, को कई बिरहां दा बचार हैगा, वी दा आर्थ हैगा उद्दम, अपनू सचे अर्थ है दा टाफ बिरहां लेकन इदनी हैगा, श्रम खंड की बानी रूप इदनी जड़ांगे, इदनी अचारन करना, वी जएकर एदे आर्थ होड होज़े ने ताफ जड़ा उद्दम होड़ा चाहेंगा, गुर्वानी भी चाहेगा जिनना दे विच्ट बिल्कुल पूर का जित्ता देवनहार, अमल में नसा, अमल में कम भी हुंदा, सपेलिंग हुई ने, आडा, मम्मा, ललेनु ओंकड, अमल में कम भी हुंदा, अमल कर तर्ती, बीज सब्दो कर, साज की आव नित दे पानी, अखर दी बंतर बिल्कुल सेम है, ते जैसे ही कहिए दा उचार अड़ सेयरी, ये रहे बन गया, ओः और सबाख देजसारी हो, ये दा आर्थ बंतर होलाफटा होगे, उचार ने मिल पक जाहिए, इदा नहीं हों थेहा हुँदा, ते भी हुआ रहा भचार्याा होगे, देज सब्लपायनग कर दा दिन नेडे आया सब्स देजसे दाआ, सवे पाठ होईगा उन्हें सुन सुन जीवां सोय तुमारी इते भी ससे न होड़ा इरी न भी होड़ी हुन जे कोई कहे भी इते सोय ने होगे उचारन चेंज होना चाहिए दा नहीं है जाए गई सावदां दा उचारन भी लिखने लिख्या भी बिलकुल सेम हूंदा कोई सहा सब्सक्राइब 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 स्थाथ पार्ज बिन्दी रारे उपर आजिक मम्मा स्रम क्यी होना पंजाबी खोर भी एकए अखर हों देने जो ही पंजाबी लिह अपन लेह दें अपाले दें पुत्तर में अंकड़े रारा टृतर अपटर प्पर पार जी हिंदी लिखांगे ता अदा रारा होंदा पुतर श्करां आर, श्कुम३ं से खाणा में खाणा नाम में प्रदानुन, भार्द हळिक ँशन खम यहां, THE शिक्ता की साक्ष्ली की नहेंट तो भॉलात तो ुछ में खाणा टाहब के खाणा करांगे इनक बेंटार करना जी अपने वचार हों देने गलत भी हुष्णा देने जी जिसता कहे होग भी बचार है वह भी अपने वचार दाज़ा जिए वही गुरुजी का खालसा खालसा कि बाधब्हे जिस वखेविग धुष्भी द्वाना में दिए के बहुत हैं कि था भ जिस तरह शब्द उचारण में नहीं जान के नोईंगली नहीं पर जे असी कोई अखर जड़ा है उन्हों से इतना उचारण नहीं कर सकते हैं यहां से पता नहीं हैगा पर जे कर ओदी जड़ी पावना है जड़ी ओस अखर दा पाव है उस हनु बिल्कुल सही आ रहे है तो गल्ट छीक है तो इसे करके मैं लफ़ज बढ़ते हैं सोब लावाएं सिरे ते गड़ तो असल गल्ट एए है कि बाणी जा उपदेश सानु आना चाहिए नहीं याद जिस वोले बानी पढ़नी ते उनने वेच कई अखर आपणी वेच लाई जानी ते कहांदे मैंनू उसले आया भी ते बानी मेरी गल्त पढ़ते पर ते मैं उननों कहांदे माता जो रहन बैन याओन देओ जो ख्यालात सान। वो बड़े मतलबा भी जवें बहुती उत्तम स ते ओधा मतलब है कि मैं सरफ गल्मकॉन उनने खीरते ही लिखिया कि पाहँए मेरे माता जी क्योंकि पढ़े लिखे नहीं से या माता जी या उनने दादी से पर उनने उचारल जा ठीक नहीं से गाँए वो अपनी जड़ी अलाकेश रहें देशा उन दन देखर वेच बोल ते वो क्योंकि बानी दा फरक पेजांदा के ज सी तो अद़ा कें थोड़ा है जी इस तरह प्याँड़ा लेंदे पे जाफी और चड़े पेजाफी बोली ज बहुँआ भागा बाड़ी जी बड़ा फरक है वह आपनी जड़ी लहेट दी बोली जी बोली दा जोड़ी बोल परकेंदे होन में बाद विच इस गाल दा ग्यान आया कि उननों उदा पाव अंतली पाव पूरा से जितो वो सानुवी सिख्या देंदें सो मेरे कान दा मतलब है कि जेकर वाक वाक किसे वीरा दी या किसे विद्वाना दी राए भी वह ते कोई गल ने गलते ही है कि सानुव गुर्बानी समझाओनी चाहीदी है सब दासी जेना दें विचार ने तानुवाद कर दें तो साथ संगत जी होन समावी हो गया तो विचार मेरे वकफ़ा क्वीरा ने पैनल मेंबर्स ने देते ने होना सब दमय तानुवाद कर दां और संगत भी तानु स्वाल पेख दे भी नहीं और सनुगाइड भी करते हैं.